सभी kisan भाइयों को नमस्कार। kisan साथियों देखिए, हम लोग आए हुए हैं आज अपने एक kisan के यहाँ, जिन्होंने इधर मैं दिखाऊं यदि तो बैगन की kheti करी है, बेड बना के मेड़ लगा के इन्होंने बहुत ही अच्छे तरीके से करी है, और इधर Tamatar की और इस साइड मिर्च की kheti करी है। तो हम लोग सब कुछ आप लोगों को इनसे जानकारी के माध्यम से उपलब्ध कराएंगे, तो वीडियो में बने रहिए अंत तक। और यदि आप हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। kisan से बात करते हैं, तो भैया अपना नाम?
बचाऊ मौर्य है।
जी बचाओ जी, तो आप हमें सबसे पहले Tamatar की जानकारी दीजिए कि Tamatar आप कब लगाए थे, किस महीने में, इसकी नर्सरी तैयार किए थे?
इसकी नर्सरी हम जो है अगस्त में लगा, अगस्त के लास्ट में।
जी। अच्छा, वैरायटी कौन सी है, कुछ जानकारी?
वैरायटी हाइब्रिड में है। और वैरायटी का मतलब
अच्छा, हाइब्रिड लेके आए थे। जी जी जी। अच्छा, तो ये नर्सरी जब आप तैयार किए थे तो नर्सरी में कुछ खाद और डाले थे कि इसी तरह इसको डाल दिए थे?
नर्सरी में थोड़ा सा जो है गोबर की खाद मिला करके नर्सरी को डाले थे।
जी जी।
हाँ,
अच्छा, नर्सरी से कितने दिनों बाद आप निकाल के जो है इसको लगा दिए थे यहाँ पे?
सवा महीने पे, एक महीने पे उसे लग तो जाना चाहिए था, है ना। बीज तो हमारा तैयार हो गया था एक महीने में लगाने योग्य, लेकिन बरसात की वजह से जो है थोड़ा दो चार दस दिन लेट लगा।
हाँ हाँ जी। अच्छा, हम देख रहे हैं इस पे कि फूल वूल भी अब आ चुका है, ये फल लेने वाला है।
हाँ हाँ।
तो जैसे कि कितने दिन हुआ अभी इसको इसमें रोपाई किए हुए?
इसमें रोपाई हमने जो है ना सितंबर, आधे सितंबर मतलब पंद्रह सितंबर के लगभग किया था।
हम्म। जी जी। अच्छा, तो इसको लगाते समय कुछ खाद वगैरह इसमें दिए थे या कुछ वैसा?
हाँ, खाद इसमें पहले तो जो है गोबर की खाद को फेंक करके ना इसकी जुताई कर दिए।
जी जी जी।
इसके बाद इसको लगा दिए।
अच्छा, इसको मेड़ बना के लगा दिए?
नहीं नहीं, मेड़ नहीं बनाए, इसी तरह लगाए, बिना मेड़ के लगाए।
अच्छा, को- मतलब निरा निराई गुड़ाई करते समय आपने इसको मेड़ बनाया?
हाँ हाँ, बाद में जो निराई गुड़ाई करके तब इसको मेड़ बनाए।
जी। अच्छा अच्छा।
हम्म।
कि हम देख रहे हैं कि कुछ दूरी दूरी पे आप लगाए हुए हैं, तो इसके पीछे?
हम्म। इसके पीछे रीजन है कि अगर ज़्यादा हम थोड़ा नज़दीक में कर देते हैं तो ये दिक्कत करता है, इसकी बढ़वार रुक जाती है।
जी। अच्छा।
हाँ, इसका विकास रुकता है।
जी जी
अगर थोड़ा दूरी रहता है तो विकास ज़्यादा होता है। इसके बाद इसको जो फल आने पे अगर सघन हो जाता है तो इसमें जो है फड़ा उत्पन्न हो जाता है। इसलिए थोड़ा दूरी दूरी पे रहता है तो इसके फल जो है सुरक्षित रहते हैं, ढंग से रहते हैं।
जी अच्छा। जी। अच्छा, कुछ kisan हमारे बताते हैं कि जैसे Tamatar रोपाई करते समय यदि वो पॉलीथीन वाला सिस्टम नहीं लगाया जाता तो इसका फल जो ज़मीन पे लगता है वो सड़ता हुआ, तो तो उससे बचाव के लिए आप क्या करेंगे?
हाँ, सड़ जाता है, सड़ जाता है। उससे बचाव के लिए इसीलिए तो हमने चौड़ा चौड़ा मेड़ बनाया है ताकि फल ज़मीन पे ना जाए।
जी जी।
अगर फल ज़मीन पे जा रहा है तो उसके लिए या तो पुआल डाल दे इसमें, या तो किसी चीज़ की लकड़ी है जो ऐसे ऐसे लगा करके उस पे से पुआल डाल दे तो नीचे से पानी हो जाएगा और फल उसी पे टिका रहेगा।
अच्छा, इसमें जी जी। हालांकि बेड बनाने पे अच्छा यही है कि इसमें इसी पे रह जाएगा, सड़ेगा नहीं।
हम्म। हाँ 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 हाँ।
जी
ये भी थोड़ा बरसात की वजह से, नहीं तो बेड होना चाहिए कि कम से कम जैसे लगा है ना तो इसके इस किनारे पर और इस किनारे पे पेड़ लगाएं और उस बेड को थोड़ा और चौड़ा करें।
जी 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 जी। अच्छा।
हाँ, ताकि सिर्फ सिंचाई के लिए इसमें जो है दोनों तरफ से इसको सिंचाई हो जाए। और बेड जब एक पेड़ यहाँ जैसे यहाँ होगा तो अब दूसर की सिंचाई यहाँ होगी, बीच की इतनी दूरी जो रहेगी तो इतने दूरी में जो है वह सुरक्षित रहेगा, तो पानी नहीं लगेगा।
जी जी। जी जी। जी जी। जी।
हम्म।
तो हमारे दर्शकों मतलब आप बताना चाहते हैं कि लगभग तीन फीट चौड़ाई का बेड कम से कम रहना चाहिए, उसमें दोनों तरफ पेड़ लगा के और उसके बाद एक साइड से सिंचाई की व्यवस्था की जाए।
हाँ हाँ हाँ, सिंचाई की जाए। हाँ
जी धन्यवाद, अच्छी जानकारी दी आप।
ठीक है, धन्यवाद।
धन्यवाद।